राजस्थान की शिक्षा में बढ़ते कदम के तहत आकलन फर्स्ट जो आपके 3 नवंबर 2023 को कक्षा 8 की गणित का पेपर होने वाला है, उसके लिए एक अभ्यास प्रश्न पत्र आपके सामने है। इस प्रकार का जो 3 तारीख आपके पेपर होगा वो होने वाला है। इस प्रकार के क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे, तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखना ताकि आपको पता चलेगा कि आपके जो गणित का जो पेपर है वो किस लेवल का आने वाला है। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, अंक दे रखे हैं आपको 5 अंक, इससे बनने वाली सबसे बड़ी 5 अंकों की सबसे बड़ी संख्या आपको बतानी है। तो बड़ी संख्या बनाने के लिए बड़ा अंक पहले लिखेंगे और सबसे छोटा अंक सबसे बाद में लिखेंगे। तो इनमें से सबसे बड़ी संख्या कौन, बड़ा अंक कौन सा है? 9 पहले आएगा, फिर इसके बाद में आएगा 7, 9 7 के बाद में आएगा 6, 5 और लास्ट में आएगा 0। तो सत्तानवे हज़ार छः सौ पचास इसके आंसर हो जाएंगे। सत्तानवे हज़ार छः सौ पचास आपके ऑप्शन फर्स्ट में इसका आंसर दे रखा है, तो इसमें आपके पहले में फर्स्ट वाला सही हो जाएगा। इसी से अगर आपको सबसे छोटी संख्या बनानी हो तो छोटी संख्या बनाने के लिए पहले इसमें से जो 0 पहले लिखेंगे तो कोई मतलब नहीं निकलेगा, पहले लिखेंगे 5, फिर 0, 6, 7 और 9, ये 5 अंकों की सबसे छोटी संख्या बनेगी। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा विकल्प सत्य है, कौन सा सही है? तो इसमें 16,000 बड़े और 63,000 छोटे, ये गलत हैं। 30,080 छोटे और 30,008 बड़े, ये भी गलत हैं। और चवालीस हज़ार तीन दो सौ चौंतीस बड़े और चवालीस हज़ार दो सौ तैंतालीस छोटे, ये भी गलत हैं। तीसरा ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, 19,009 ये है इसमें बड़े और 10,909 छोटे हैं, तो इसका स वाला ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। एक प्रश्न का उत्तर आपको कमेंट करके बताना है कि 1 किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, 1 किलोमीटर में कितना मीटर होता है, कमेंट करके बताना। किस अंक का स्थानीय मान सबसे कम होता है? तो जो इकाई के स्थान पे होता है, इकाई के स्थान पे जो भी अंक होता है उसका स्थानीय मान सबसे कम होता है। जैसे जैसे इकाई से दहाई की ओर बढ़ेंगे स्थानीय मान भी बढ़ेगा, दहाई से सैकड़े पे ज़्यादा होगा, सैकड़ा से हज़ार पे ज़्यादा होगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपके इकाई के स्थान का, फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौथा, पूर्णांक दे रखा है उनचालीस, उनचालीस माइनस के हैं, इसका परवर्ती बताना है। परवर्ती का मतलब इसके बाद आने वाला बताना है। परवर्ती ज्ञात करने के लिए हम 1 जोड़ते हैं, जैसे 4 का परवर्ती में 1 जोड़ेंगे तो 5 हो जाएगा, 5 के परवर्ती 1 जोड़ेंगे तो 6 हो जाएगा। तो परवर्ती निकालने के लिए उसमें 1 जोड़ा जाता है। तो इसमें माइनस के उनचालीस है, इसमें जोड़ेंगे 1, तो ये माइनस के उनचालीस से माइनस का 38 हो जाएगा, क्योंकि माइनस प्लस माइनस होता है और बड़ी संख्या का निशान आता है, तो माइनस के 38 आपके फर्स्ट ऑप्शन में इसका उत्तर दे रखा है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी होती है? 1, 2, 3 और 4। सबसे छोटी अभाज्य संख्या होती है 2, 2 सबसे छोटी अभाज्य संख्या होती है और 1 सबसे छोटी विषम संख्या होती है, 2 सबसे छोटी सम संख्या भी होती है, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, सभी संख्याओं का एक गुणनखंड है, ऐसी कौन सी संख्या जिसमें जिसका भाग सभी संख्याओं में जाता है? तो एक का भाग सभी संख्याओं में जाता है, तो उत्तर हो जाएगा इसमें एक। अगला प्रश्न है दो सौ दस इंटू पाँच, इसका मान किसके बराबर है? तो दो सौ दस में दो सौ और दस जोड़ देंगे तो दो सौ प्लस दस हो जाएगा। तो फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दो सौ प्लस दस इंटू पाँच वाला। अगला प्रश्न है, एक होटल में एक दिन तीन सौ पचास थाली भोजन खाया जाता है, एक थाली का औसत मूल्य एक सौ बीस रुपये है। आपको बताना कि होटल की एक दिन में कितनी आय होगी। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, तीन सौ पचास को गुणा करेंगे एक सौ बीस से, तो इसका जो उत्तर है वो आएगा चार हज़ार, ये बयालीस हज़ार इसका आंसर आ जाएगा। तो तीन सौ पचास को एक सौ बीस से गुणा करेंगे तो इसका उत्तर जो होगा वो बयालीस हज़ार होगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, भागफल के रूप में आठ प्राप्त करने के लिए बहत्तर को किससे विभाजित करेंगे? तो बहत्तर में किसका भाग दे कि वो आठ आ जाए, तो किसका पहाड़ा बोलने पर आठ बार बोलने पर बहत्तर आ जाते हैं, तो आठ नम बहत्तर, तो नौ का पहाड़ा बोलेंगे आठ बार तो बहत्तर आ जाएगा, इसका उत्तर होगा नौ। या फिर आठ का बहत्तर में भाग दे दो तो वो भी उत्तर आ जाएगा नौ। देखो इसी प्रकार के आपके हिंदी की और इंग्लिश का भी आपके जो पेपर है वो आपको अपलोड कर दिया जाएगा, किस प्रकार का आपके पेपर आने वाला है, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अर्धवार्षिक वार्षिक परीक्षा के जो पेपर हैं वो मॉडल पेपर के रूप में अपने ऐप के ऊपर उपलब्ध हैं, आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, चार और छः का समान गुणनखंड क्या होगा? तो चार के गुणनखंड क्या होंगे? चार के गुणनखंड एक है, दो है और चार है। छः के गुणनखंड एक है, दो है, तीन है और छः है। तो दोनों में कॉमन क्या है? एक तो एक है और एक इसमें दो है, तो इसका जो उत्तर है वो एक और दो हो जाएगा। फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, सात की घात चार और इसमें सात की घात दो, इसका मान कितना होगा? बीच में भाजक है, तो भाग में आधार समान होने पर घातें घट जाती हैं। तो सात की घात इसमें चार और सात की घात इसमें दो है और ये भाग में है, तो सात की घात चार में से दो कम हो जाएगी तो सात की घात दो ही बचेगी। सात की घात दो का मतलब सात इंटू सात, तो सात का सात से गुणा करेंगे तो उनपचास आ जाएगा। सात की घात दो का मतलब सात का वर्ग, सातों सात ही उनपचास होता है, तो इसका उत्तर कितना हो जाएगा? उनपचास। आप कमेंट करके बताना कि आठ का वर्ग कितना होता है, आठ का वर्ग कितना होता है, कमेंट करके इसका उत्तर बताना है। बारहवां क्वेश्चन आपके सामने है, चाय का मूल्य चीनी के मूल्य के छः गुने से पंद्रह रुपये ज़्यादा है। अगर चीनी को हम एक्स रुपये मानते हैं तो चाय का मूल्य कितना होगा?
तो यहाँ पर अगर चाय का मूल्य ज्ञात करना है तो चीनी के मूल्य को छः से गुणा करके पंद्रह जोड़ेंगे तो चाय का मूल्य आ जाएगा। तो छः एक्स प्लस पंद्रह इसके उत्तर हो जाएंगे। तो इसका सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा छः एक्स प्लस पंद्रह। तेरहवा क्वेश्चन है, भिन्न एक बटा चार को प्रतिशत में बदलना है। तो एक बटा चार को प्रतिशत में बदलने के लिए इसको हम एक बटा चार को सौ से गुणा करेंगे। इसको हम काटेंगे, चार के पर से चार एक बार कटेगा और सौ कटेगा पच्चीस बार, पच्चीस चौक सौ, पच्चीस को एक से गुणा करेंगे तो उत्तर आ जाएगा पच्चीस प्रतिशत। इसका आंसर कितना आ जाएगा, पच्चीस प्रतिशत आ जाएगा। एक प्रश्न मैं पूछता हूँ, उसका उत्तर आपको कमेंट करके बताना कि एक बटा दो को प्रतिशत में बदलेंगे तो कितना प्रतिशत आएगा, कमेंट करके बताना इसका आंसर। चौदहवां क्वेश्चन है, एक आयताकार खेत का क्षेत्रफल सौ वर्ग मीटर है, उसकी लंबाई बीस मीटर हो तो उसका चौड़ाई ज्ञात करनी है। तो आयताकार है तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई। सूत्र लिखेंगे इसमें, आयत का जो क्षेत्रफल होता है, आयत का क्षेत्रफल, इसका सूत्र होता है लंबाई इंटू चौड़ाई। लंबाई कितनी है, लंबाई दे रखी है बीस मीटर और चौड़ाई हमें ज्ञात करनी है और क्षेत्रफल दे रखा है सौ वर्ग मीटर। तो चौड़ाई ज्ञात करने के लिए इस बीस का इधर गुणा में इधर आके भाग दे देंगे, तो सौ में बीस का भाग देंगे तो बीस पंजे सौ होते हैं, तो पाँच मीटर इसकी चौड़ाई हो जाएगी। तो चौड़ाई का मान कितना आया, पाँच मीटर। पाँच मीटर ऑप्शन स में इसमें दे रखा है पाँच मीटर। इसी प्रकार से पंद्रहवा क्वेश्चन है, एक पार्क 125 मीटर लंबा है और 115 मीटर चौड़ा है, तन्मय इसके 10 बार चक्कर लगाता है, कितनी दूरी तय करेगा। अब एक जो चक्कर लगाता है वो उसके परिमाप के बराबर आता है, एक चक्कर लगाएगा तो उसके परिमाप के बराबर आएगा। ये लंबाई अलग है और चौड़ाई अलग है, लंबाई 125 मीटर है और चौड़ाई है 115 मीटर। ये आयत है, इसमें आपको आयत का परिमाप ज्ञात करना है, फिर जो भी उत्तर है उसको 10 से गुणा कर देना है। तो आयत का परिमाप का सूत्र होता है दो कोष्टक लंबाई प्लस चौड़ाई। ये एक बार परिमाप से एक चक्कर की दूरी आएगी। आयत का परिमाप, इसका सूत्र होता है दो कोष्टक लंबाई प्लस चौड़ाई। तो दो वैसे ही लिखेंगे गुणा में, लंबाई कितनी है 125, तो 125 आ जाएगा, प्लस चौड़ाई कितनी है 115। इन दोनों को जोड़ के दो से गुणा करेंगे तो दो इंटू इनको जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा जीरो, तीन और एक चार, एक और एक दो, ये आएगा दो सौ चालीस। दो सौ चालीस को हम गुणा करेंगे दो से तो यह आ जाएगा चार सौ अस्सी। ये जो चार सौ अस्सी आए हैं वो इसका परिमाप है। परिमाप का मतलब एक चक्कर लगाते तो उसके परिमाप आता है। ऐसे दस चक्कर लगाने तो हम क्या करेंगे, चार सौ अस्सी को दस से गुणा कर लेंगे तो चार सौ अस्सी इंटू दस बराबर इसका जो उत्तर आएगा वो चार हज़ार आठ सौ मीटर आ जाएगा। तो इसका जो आंसर है वो चार हज़ार आठ सौ मीटर होगा। तो इस प्रकार से आपको इसका परिमाप ज्ञात करके हमें इसको दस से गुणा कर देना है। अच्छा, मैंने एक उत्तर प्रश्न पूछा था ऊपर कि एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, आपने कमेंट कर दिया होगा, नहीं करा हो तो अभी भी कमेंट करके आप जो अपना उत्तर बता सकते हैं। तो मिलते हैं आपको अगले वीडियो में आपके अगले पेपर के साथ में। तब तक जय हिंद, जय भारत।